नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इन्फिनिटी नॉलेज में। तो दोस्तों, इसराइल ने barak missile के एक्सटेंडेड रेंज का सफल परीक्षण कर लिया है और इस मिसाइल की रेंज होगी 150 किलोमीटर। तो क्या है ये पूरी न्यूज़, आइए इस वीडियो में डिस्कस करते हैं। दोस्तों, इसराइल ने अपने new Barak extended range interceptor का आज टेस्ट किया है और ये टेस्ट सक्सेसफुल रहा है। और अगर हम इस इंटरसेप्टर की बात करें तो इसराइल ने इस इंटरसेप्टर की रेंज को बढ़ा दिया है। इस इंटरसेप्टर की जो पहले रेंज थी वो 70 किलोमीटर थी, लेकिन अब इसकी जो रेंज है वो 150 किलोमीटर प्लस कर दी गई है। देखा जाए तो जो इसराइल है वो अपने हर मिसाइल में रेंज को कम रखता है, लेकिन एक्यूरेसी को 100 परसेंट रखता है। और अगर इस इंटरसेप्टर के मैन्युफैक्चरिंग की बात करें तो इसे इसराइल की इसराइल एरोस्पेस इंडस्ट्री बनाती है। और इस इंटरसेप्टर की हेल्प से missile, fighter jet, cruise missile को काफ़ी आराम से मार गिराया जा सकता है। और ये इंटरसेप्टर barak interceptor family का है और इस इंटरसेप्टर को हम वर्टिकली भी यूज़ कर सकते हैं। और इसराइल की एरोस्पेस इंडस्ट्री ने कहा है कि इस इंटरसेप्टर की जो रेंज है उसको हम अपनी ज़रूरत के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, जैसे कि हम उसे आराम से इंक्रीज भी कर सकते हैं और डिक्रीज भी कर सकते हैं। barak एट सैम को इसराइल एरोस्पेस इंडस्ट्री और भारतीय डीआरडीओ, राफेले, इलाइट सिस्टम और दूसरी कंपनियां साथ मिलकर बनाती हैं। और इस मिसाइल को इस तरीके से डिज़ाइन किया गया है जिसकी हेल्प से aircraft, helicopter, drone, antiship missile और बैलिस्टिक मिसाइल और इसमें सबसे जो बेस्ट चीज़ है वो क्रूज मिसाइल है। इन सभी मिसाइलों को हम इस मिसाइल की हेल्प से आराम से मार सकते हैं। इसराइल के barak वन सिस्टम को भारत और इसराइल दोनों ही देशों की नौसेना इस सिस्टम को इस्तेमाल करती हैं, लेकिन अब इस सिस्टम की मिसाइल की रेंज को बढ़ा दिया गया है और अब इसका इस्तेमाल थल सेना भी कर सकेगी। barak एट के करंट वर्जन को भारत ने 2019 में 777 मिलियन डॉलर में परचेज किया था अपनी नेवी के लिए। और इस सिस्टम को कई देश यूज़ करते हैं, जैसे कि इसराइल, भारत और अजरबैजान। और अगर barak एट मिसाइल की बात करें तो इन मिसाइलों की जो स्पीड है वो टू मैक है। और अगर इस मिसाइल की रेंज की बात करें तो इस मिसाइल की जो रेंज है 70 किलोमीटर थी, लेकिन अब इसे अपग्रेड कर कर डेढ़ सौ प्लस कर दिया गया है। और इस सिस्टम को कई देश यूज़ करते हैं, जैसे कि इसराइल, भारत और अजरबैजान। और अगर barak एट मिसाइल की बात करें तो इन मिसाइलों की जो स्पीड है वो टू मैक है। और अगर इस मिसाइल की रेंज की बात करें तो इस मिसाइल की जो रेंज है 70 किलोमीटर थी, लेकिन अब इसे अपग्रेड कर कर डेढ़ सौ प्लस कर दिया गया है।
इसराइल की अगर बात करें तो जो इसराइल है वो अपने हथियारों की रेंज को कम करता है, लेकिन जो एक्यूरेसी इसराइल देता है अपनी मिसाइलों को, वो लगभग लगभग किसी भी देश के पास नहीं होती है। और इसराइल ही एकमात्र ऐसा देश है जो कि फुल्ली बैलिस्टिक प्रूफ है। अगर कोई भी देश इसराइल पर हमला करता है तो जो मिसाइल है वो इसराइल में घुसने से पहले ही ख़त्म कर दी जाती है। Thanks for watching this video. Have a good day.